Welcome, बहुत बहुत स्वागत है आपका sarkari syllabus यूट्यूब चैनल पर। और आज हम बात करेंगे एक लेटेस्ट वैकेंसी, जैसा कि आप लोगों को पता है कि आ रखी है इंडियन वाटरवेज में। देखिए, वैसे तो इसमें वैकेंसी उतनी ज़्यादा आती रही हैं, लेकिन क्योंकि डिपार्टमेंट ही छोटा सा है तो छोटी छोटी वैकेंसी आती रहती हैं। तो अभी लेटेस्ट में कुछ वैकेंसी आई हैं, जैसे कि डिप्टी डायरेक्टर की, असिस्टेंट की, ठीक है, स्टेनोग्राफर की, लोअर डिवीज़न क्लर्क की। तो इसके बारे में हम डिटेल में सिलेबस और एग्जाम पैटर्न जो इसका रहेगा, नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं, कितने स्टेजेस में आपका एग्जाम होने वाला है, मेरिट लिस्ट कैसे बनेगी, रिटन एग्जाम क्या होगा, ठीक है, इंटरव्यू है कि नहीं, तो सारी चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। ठीक है, किस किस का देखेंगे तो नंबर वन पे आपका डिप्टी डायरेक्टर का देखेंगे, दूसरा आपका स्टेनोग्राफर डी का देखेंगे और तीसरा लोअर डिवीजन क्लर्क का देखेंगे। और साथ ही साथ में हम यो जे एच एस जो पोस्ट है, जूनियर हाइड्रोग्राफिक सर्वेयर, इसका भी सिलेबस एग्जाम पैटर्न देखेंगे। तो चार पोस्टों का हम डिटेल में देखने वाले हैं। ठीक है, तो अगर आप फॉर्म भर रहे हो तो आपको जो है ना सिलेबस एग्जाम पैटर्न पता होना चाहिए, तो ज़रूर से आप देखिए और इसकी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन संक्षेप में एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि ये Inland Waterways Authority of India क्या होती है, मतलब क्या काम रहता है। जैसे आपने फॉर्म तो भर दिया, किस तरह का काम आपको करना पड़ेगा उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए, डिपार्टमेंटल। ठीक है, तो देखिए Inland Waterways Authority of India, इसका हिंदी में नाम है भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण। तो इसका काम क्या रहता है, जो हमारे नेशनल वाटरवेज हैं, जैसे कि आ, मैं आपको बताऊं कि हल्दिया से लेके जो है आपका इधर हुगली तक, ठीक है, जो कि कलकत्ता में पड़ता है, तो कलकत्ता तक हुगली तक, इसमें क्या है, ये नेशनल वाटरवेज है। इसमें क्या है कि छोटी छोटी शिप चलती हैं जो सामान को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाती हैं। जैसे कि सड़क परिवहन मंत्रालय है, वो क्या रोडों का रख रखाव करता है और नई रोड बनाता है, नई सड़कों का निर्माण करता है। सेम वेज जो आपका Inland Waterways Authority of India है, ये जो जलमार्ग है उनका रख रखाव करता है, जो नेशनल जलमार्ग उनका रख रखाव करेगा और साथ में नए वाटरवेज बनाने की कोशिश करता है। तो सेम इनका काम रहता है। ठीक है, अब देखो सड़क तो कहीं भी बनाई जा सकती है, लेकिन वाटरवेज तो हर जगह नहीं बनाए जा सकते, जहाँ बड़ी रिवर वहीं तो बनेंगे। तो इनकी एक लिमिटेड है। ठीक है, और बहुत ज़्यादा ये अथॉरिटी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा बड़ी इसमें जनसंख्या पब्लिक भी काम नहीं करती है। तो हमने देख लिया थोड़ा सा कि आपका वाटरवेज अथॉरिटी ऑफ इंडिया क्या होती है, इसके बारे में हमने आपको यहाँ से बताया। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसका सिलेबस और एग्जाम पैटर्न के बारे में हम थोड़ा सा अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं डिप्टी डायरेक्टर की जो पोस्ट है उसका सिलेबस एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा। Deputy director finance and accounts के बारे में चर्चा करेंगे। तो देखिए दो भागों में बटा हुआ है, स्टेज वन और स्टेज टू। ठीक है, स्टेज वन की बात करते हैं। स्टेज वन में क्या है कि दो आपके सीबीटी होंगे, दोनों ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे। तो टीयर वन टीयर टू बोल सकते हैं इनको। स्टेज वन के अंतर्गत दो भाग हैं, टीयर वन टीयर टू। तो जो टीयर वन है इसमें आपका क्या रहेगा, इसमें एक नंबर का एक प्रश्न होगा, निगेटिव मार्किंग भी आपकी रहेगी, एमसीक्यू टाइप के आपके प्रश्न रहेंगे। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में पेपर आएगा और इसमें जो है ना टोटल सौ क्वेश्चंस रहेंगे और सौ नंबर के रहेंगे और सौ मिनट की ड्यूरेशन रहेगी। ठीक है, टाइम आपको सौ मिनट दिया जाएगा।
अब इससे अंतर्गत देख लेते हैं टीयर वन में क्या क्या और डिटेल में आएगा। जनरल इंग्लिश आएगी पच्चीस नंबर की, general math पच्चीस नंबर, जनरल नॉलेज पच्चीस नंबर, रीजनिंग भी पच्चीस नंबर की, ठीक है। तो ये टीयर वन हो गया। अब टीयर टू की बात कर लेते हैं। टीयर टू क्या है कि सौ मिनट का आपका टाइम रहेगा, सौ मल्टीपल क्वेश्चंस रहेंगे, लेकिन इसकी कठिनता का स्तर डिग्री लेवल का रहेगा, मतलब प्रश्न थोड़े कठिन पूछे जाएंगे, ठीक है। अब इसमें क्या क्या आएगा, कॉर्पोरेट अकाउंटिंग हो गई, इनकम टैक्स हो गया है, ठीक है, कॉस्ट अकाउंटिंग होगी, practice of auditing, management accounting, financial accounting, ठीक है, बजटिंग, जीएफआर और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मतलब ये आपके एकेडमिक से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके रहेंगे, ठीक है। तो अब देखते हैं जो आपका स्टेज टू है। स्टेज टू में क्या है कि दो भाग हैं। एक भाग में क्या है कि आपके एकेडमिक के नंबर हैं, ठीक है। तो इसमें क्या एकेडमिक, अगर आपने बी कॉम किया है तो उसके अलग नंबर हैं, ठीक है, आपने सी ए किया है तो उसके अलग नंबर हैं, तो दस नंबर आपके इसमें मिलने वाले हैं, मैक्सिमम नंबर, ठीक है। आप यहाँ से स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके बाद जो पार्ट टू है आपका स्टेज टू का, इसमें क्या है इंटरव्यू दस नंबर का है। तो इंटरव्यू आपके जो है ना, एक तो नॉलेज बेस भी रहेगा, आपके एकेडमिक से पूछ सकते हैं, और थोड़ा पर्सनालिटी टेस्ट तो हो ही जाता है इंटरव्यू में, ठीक है। तो इस तरह आप अगर आपको देखें तो स्टेज टू टोटल आपका कितने नंबर का हो गया, स्टेज टू टोटल हो गया आपका बीस नंबर का, ठीक है। और सेम वाइज आपका जो स्टेज वन है उसके बारे में हमने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है। तो सौ सौ दो सौ का वो दो सौ बीस का आपका टोटल इसके आपका एग्ज़ाम वगैरह हो गया, ठीक है। तो ये हमने बात कर ली जो डिप्टी डायरेक्टर उसकी पोस्ट की। आगे हम बात करेंगे जो है जूनियर हाइड्रोग्राफिक सर्वेयर, इसकी जो है ना वैकेंसी आ रखी है। तो इसमें किस तरह का आपका Exam pattern रहेगा, तो देखिए सबसे पहले जो इसमें स्टेज वन है, स्टेज वन में क्या है कि सिर्फ एक ही स्टेज है इसमें, स्टेज वन ही। इसमें दो आपके एग्जाम रहेंगे, दोनों ही सीबीटी रहेंगे, तो उन्हें हम दो भागों में बांट सकते हैं, टीयर वन टीयर टू। तो जो आपका टीयर वन है ये ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा, ठीक है। इसमें टेक्निकल क्वेश्चंस रहेंगे, सौ एमसीक्यू रहेंगे, सौ नंबर के रहेंगे, निगेटिव मार्किंग भी आपकी इसमें होने वाली है, और टोटल टाइम दो घंटे इसमें अलॉट रहेगा आपका, ठीक है। तो इसमें क्या है, टेक्निकल क्वेश्चंस में आपके वाटर इंजीनियरिंग से, सर्वेइंग से रिलेटेड, ठीक है, जियो टेक से रिलेटेड, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड, और हाइड्रोलिक और hydrology, irrigation and hydraulic structure से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब इसमें कितने कितने नंबर के रहेंगे इसके बारे में भी हम थोड़ा सा आपको बता देते हैं। जैसे कि वाटर इंजीनियरिंग है, इसमें पंद्रह क्वेश्चंस रहेंगे, सर्वेइंग में तीस क्वेश्चंस रहेंगे, जियोटेक में पंद्रह क्वेश्चंस रहेंगे, ट्रांसपोर्टेशन में दस क्वेश्चंस रहेंगे, और हाइड्रोलिक्स और हाइड्रोलॉजी और इरिगेशन में तीस क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये बात हो गई, इंपॉर्टेंट थी, इसके बारे में हमने यहाँ से बात कर ली, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ काफ़ी रहती है कि आपको जो है ना पता होना चाहिए कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं और कौन-कौन से टॉपिक आ रहे हैं। अब हम टीयर टू की बात कर लेते हैं, ठीक है। टीयर टू में क्या है कि इसमें आपके पच्चीस क्वेश्चंस रहेंगे, पच्चीस नंबर के रहेंगे, ठीक है, और तीस मिनट की टाइम ड्यूरेशन आपको दिया जाएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप के रहेंगे। क्या क्या पूछा जाएगा, इसमें देखिए क्वांटिटिव एप्टीट्यूड मतलब गणित, M S office, M S Excel, power point से रिलेटेड, एनालिटिकल रीजनिंग रहेगी, सिंपल इंग्लिश रहेगी, जनरल नॉलेज रहेगा। तो सिर्फ 25 क्वेश्चन ही जनरल टॉपिक से आपके पूछे जाएंगे, 25 नंबर के आपके रहेंगे। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। तो ये काफ़ी ज़रूरी चीज़ थी, ठीक है। तो हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने की श्रृंखला में तो 100 क्वेश्चंस आपके इसके हो गए, ठीक है। और स्टेज 2 के, और जो आपकी स्टेज 1 थी उसमें आपके टोटल 100 उसमें भी थे। तो for the post of junior hydraulic surveyor, इसमें क्या था, आपकी स्टेज 1 थी, तो एक ही स्टेज थी इसमें। स्टेज 1 दो भागों में बटी हुई थी आपके, टीयर 1 टीयर 2 में। तो टीयर 1 आपका टोटल पड़ा था 100 नंबर का, ठीक है, और टीयर 2 आपका 25 नंबर। तो इस तरह टोटल 125 नंबर के आधार पर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, ठीक है। तो हमने यहाँ से डिस्कस कर लिया जूनियर हाइड्रोलिक हाइड्रोग्राफिक सर्वेयर के लिए आपका क्या क्या सिलेबस और Exam pattern रहेगा, ठीक है। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने की श्रृंखला में अब हम स्टेनोग्राफर ग्रेड डी का जो पद है इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो देखिए जो स्टेनोग्राफर का पद है इसमें दो स्टेज का आपका रहने वाला है। तो पहला जो स्टेज है वो सीबीटी रहेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का। दूसरा आपका स्किल टेस्ट होगा, मतलब क्योंकि स्टेनोग्राफर है तो स्टेनो शॉर्ट हैंड आपकी टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। अब जो आपका स्टेज 1 है तो इसमें क्या है, टीयर 1 में मैं आपको बताऊं सीबीटी में क्या क्या रहेगा। सीबीटी में आपके टोटल रहेंगे एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा, ठीक है, मल्टीपल चॉइस टाइप के रहेंगे, निगेटिव मार्किंग भी इसमें रहने वाली है। 120 मिनट का आपका पास जो है ना समय रहेगा, 120 मिनट का मतलब 2 घंटे हो गए। इसमें क्या क्या पूछा जाएगा, इंग्लिश लैंग्वेज रहेगी 100 नंबर की, 100 क्वेश्चंस रहेंगे। जनरल इंटेलिजेंस के 50 क्वेश्चन 50 नंबर के, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन 50 नंबर के। तो टोटल आपका कितना हो गया, 200 क्वेश्चन हो गए 200 नंबर के। अब जो स्किल टेस्ट है जिसे आप टीयर 2 कहते हैं, इसमें आपको जो है ना क्वालिफाई करना है। तो इसमें क्या है कि 50 मिनट इंग्लिश के लिए और 65 मिनट हिंदी वाले बच्चों के लिए इसमें दिए जाएंगे। तो इसमें आपको सिर्फ क्वालिफाइंग करना है, ठीक है। और ये हर व्यक्ति को देना ही देना है जिसने स्टेनोग्राफर के लिए अप्लाई किया है, ठीक है। तो ये चीज़ होगी। अब जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो सिर्फ रिटन एग्जाम के बेस पर बनेगी और स्टेनोग्राफी में आपको सिर्फ क्वालिफाई होना है, ठीक है। तो मतलब 200 नंबरों के आधार पर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। तो ये बात हमने कर ली स्टेनोग्राफर के लिए। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने की श्रृंखला में जो आपका लोअर डिवीजन क्लर्क है इसका सिलेबस और Exam pattern क्या रहेगा इसके बारे में देखते हैं। इसका जो प्रश्न पत्र वो तीन भागों में बटा है, tier 1, tier 2, tier 3। जो टीयर 1 है उसमें क्या है कि आपका एक सीबीटी होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का रहेगा। उसमें क्या क्या आएगा, इंग्लिश लैंग्वेज आएगी, जनरल इंटेलिजेंस आएगी, गणित आएगी और जनरल अवेयरनेस, 25-25 क्वेश्चन के सारे। और एक प्रश्न 2 अंक का होगा 50 नंबर का, ठीक है। तो टोटल क्वेश्चंस कितने हो गए आपके, 100 क्वेश्चन हो गए 200 नंबर के, एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। तो 200 नंबर का आपका टीयर 1 हो गया। इसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव हो गया। इसमें क्या है कि आपके 100 नंबर का रहेगा, पेन एंड पेपर में आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, 2 घंटे का पेपर रहेगा। तो इसमें आप हिंदी या अंग्रेजी लैंग्वेज में उत्तर दे सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये थोड़ा ऐसे राइटिंग इसमें 500 वर्ड का करना है, एक लेटर राइटिंग रहेगा आपका और एक एप्लीकेशन राइटिंग। तो तीन तरह के इसमें डिस्क्रिप्टिव पेपर में आपके रहेंगे। ऐसे लिखना पड़ेगा 500 वर्ड का, लेटर कर लिखना पड़ेगा 300 से 500 वर्ड का और एप्लीकेशन भी लिखना पड़ेगा 300 से 500 वर्ड का। ऐसे 40 नंबर का है, लेटर 30 नंबर का और एप्लीकेशन 30 नंबर का। तो आपके 40 वो और 60 ये 100 नंबर का आपका डिस्क्रिप्टिव हो गया, ठीक है। इसके बाद आपका स्किल जो टेस्ट है, टाइपिंग टेस्ट है, वो आपका लिया जाएगा। तो टाइपिंग टेस्ट तो देखिए लोअर डिवीज़न क्लर्क में होता ही होता है। अगर आप किसी भी डिपार्टमेंट का लोअर डिवीज़न क्लर्क का अगर आप एग्ज़ाम देते हो तो आपका ये टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जो वाटरवेज अथॉरिटी ऑफ इंडिया है इसके बारे में आपको पता चल गया और इसके जो वैकेंसी आ रखी है लोअर डिवीज़न क्लर्क और स्टेनोग्राफर की और डिप्टी डायरेक्टर की, ठीक है, और हाइड्रोग्राफिक जो सर्वेयर है उसकी, तो उसका सिलेबस और Exam pattern किस तरह का रहेगा हमने डिटेल में चर्चा की। अगर कुछ और आप जानना पूछना चाहते हो तो हमें कमेंट कर सकते हो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखना चाहेंगे, हम आपसे मिलते हैं बेहद जल्द अगली वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।